नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary. कुछ दर्द वाकई ऐसे होते हैं जो ना सहे जाते हैं और ना किसी से कहे जाते हैं, और ऐसे ही दर्द से इस समय एमवीए के घटक दल गुजर रहे हैं। हालांकि घुमा फिरा करके कहने की कोशिश तो कर रहे हैं, बताने की कोशिश तो कर रहे हैं कि दर्द कितना गहरा है और जो जख्म अभी ताजा-ताजा लगा है उसको भरने में अभी कितना समय लगेगा कह नहीं सकते हैं। पर जो इनको पीड़ा हुई है, जो दर्द हुआ है, ये अभी शुरुआती है। कई बार जख्म भर जाते हैं, धीरे-धीरे भर जाते हैं, और कई बार वो हरे रहते हैं, या उन जख्मों को जब कोई कुरेदता रहता है तो फिर उनके भरने की गुंजाइश भी जरा कम ही रहती है। तो ऐसा लगता है कि पिछले ढाई साल से बेमेल गठबंधन बना करके महाराष्ट्र की सत्ता पर जो तीन दल काबिज थे, उद्धव ठाकरे की सरपरस्ती में उनके मुख्यमंत्री चेहरे के तौर पर, उनको सत्ता खिसकने का, कुर्सी जाने का, पावर हाथ से फिसलने का बहुत बड़ा दर्द है इस समय। वो उद्धव ठाकरे के मुंह से भी सुनाई पड़ रहा है, निकल रहा है। वो शरद पवार की तरफ से भी दिखाई पड़ रहा है, जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और दिल्ली में कांग्रेस के जो महासचिव हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं जयराम रमेश, उनकी जो एक चिट्ठी है, एक प्रेस नोट है, उससे भी जाहिर हो रहा है कि एक्चुअल में चोट कितनी गहरी है, कितनी निशाने पर लगी है। एक बात तो होती है कि चलिए आपको पता है आदमी बीमार है, बीमारी क्या है ये भी पता है, आपने भाग दौड़ भी कर ली है इलाज के लिए, जितने उपाय कर सकते थे, जितना बेहतर से बेहतर डॉक्टर आप हायर कर सकते थे, जितने अच्छे अस्पताल में ले जा सकते थे वहाँ आप ले गए, उसका उपचार कराने की कोशिश की। लेकिन कई बार शरीर में बीमारियाँ इस तरह की होती हैं जिनका उपचार संभव नहीं होता है या बहुत मुश्किल होता है। कई बार उम्र होती है, कई बार कुछ ऐसी डिजीज़ होती हैं, ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो वंशानुगत चली आ रही होती हैं और वो उनका उपचार जो है वो आसान नहीं होता है। तो वो कई बार व्यक्ति की जो आयु होती है उसको भी कम कर देती है। इनको शायद डेढ़ महीने पहले तक पता नहीं था कि अगले एक सवा महीने में, डेढ़ महीने में होने वाला क्या है, वरना तो जो इस तरह के बेमेल गठबंधन बनते हैं जिनकी ना कोई आपस में विचारधारा मिलती है, ना कोई नीतियां हैं, ना कोई सिद्धांत है, और जो बाला साहब ठाकरे की आइडियोलॉजी थी जिस पर उन्होंने पूरा जीवन गुजार दिया, शिवसेना खड़ी की थी, उसके तो एकदम विपरीत विचारधारा की दो पार्टियों के साथ मिलकर के उनके सुपुत्र ने ये सरकार बनाई थी। और तब भी उनको क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा था कि भाई देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री बनवाने के लिए जनादेश दिया है महाराष्ट्र की जनता ने, और आपने मौका परस्ती में भारतीय जनता पार्टी को भी और महाराष्ट्र की जनता को भी डिच किया है। बहरहाल वो बीते समय की बात हो गई। अब जो नया घटनाक्रम है वो ये है कि उद्धव ठाकरे को कुर्सी छोड़नी पड़ी क्योंकि उनके अपने 55 एमएलए में से उनतालीस एमएलए एकनाथ शिंदे के साथ चले गए, 38 एमएलए उनके साथ चले गए, उनतालीसवें वो निर्दलीय भी चले गए, तो सरकार टूट गई। वो सदन का सामना नहीं कर पाए। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप सदन में अपना बहुमत साबित करिए, इस्तीफा देख करके बाहर खड़े हुए। अब इनको तो लग रहा था कि जो हम प्रचार कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ये उठापटक इसलिए करा रही है, करोड़ों रुपया इसलिए फूंक रही है ताकि महाराष्ट्र की सत्ता पर काबिज हो सके, मुख्यमंत्री पद हथिया सके। एक परसेप्शन यही बनाने की इनकी चेष्टा थी। लेकिन जो दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व बैठा है वो कुछ ज़्यादा आगे की सोचता है और बहुत परिपक्वता के साथ स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता है। इनके इस प्रचार की हवा निकालने के लिए उन्होंने देवेंद्र फडणवीस को थोड़ा पीछे किया और एकनाथ शिंदे को ही मुख्यमंत्री बना दिया।
ये बात सही है कि जो भी प्रयास हुए हैं, चाहे राज्यसभा का चुनाव रहा हो, विधान परिषद का रहा हो, या अब शिवसेना में ये बहुत बड़े पैमाने पर बगावत रही हो, या इनका जो भी मैनेजमेंट है वो पर्दे के पीछे रह करके किया हो, ये सारे प्रयास देवेंद्र फडणवीस के स्तर पर हुए, उनके इनिशिएशन लेने के बाद हुए। बाकी जितने पर्दे के पीछे के चेहरे हैं, वो चाहे गुजरात गवर्नमेंट हो, असम गवर्नमेंट हो या केंद्रीय नेतृत्व हो, उनका इन्वॉल्वमेंट बाद में हुआ। तो जो जन भावनाएं हैं महाराष्ट्र की, वो तो ये थी कि देवेंद्र फडणवीस ही मुख्यमंत्री होने चाहिए। और शपथ ग्रहण समारोह में भी जिस तरीके से नारे लगे हैं देवेंद्र फडणवीस के समर्थन में, जिसके लिए गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी को अपील करनी पड़ी कि आप लोग शांत हो जाइए, ओथ लेने दीजिए, और उसके बाद जो देवेंद्र फडणवीस ने ओथ ली, गवर्नर के पैर छुए, रजिस्टर पर हस्ताक्षर किए, पूरे समय वो एकदम खामोश रहे। उनके चेहरे पर किसी तरह की कोई प्रसन्नता दिखाई नहीं दी। और देवेंद्र फडणवीस और उनके समर्थकों का जो रुख था, उसको खुद एकनाथ शिंदे जो नए मुख्यमंत्री बने हैं, वो भी भांप गए थे। इसलिए उनके चेहरे पर भी वो चमक नहीं थी, वो खुशी नहीं थी जो किसी के चेहरे पर आ जाती है जब वो किसी राज्य की कमान संभाल रहा होता है या उसको ये दायित्व मिलने वाला होता है। बहरहाल ये तो हुआ एक पक्ष, लेकिन चाहे उद्धव ठाकरे हों, चाहे कांग्रेस की लीडरशिप हो या शरद पवार हो, किसी को भी इस बात का एहसास तक नहीं था कि भारतीय जनता पार्टी इतना बड़ा फैसला कर सकती है महाराष्ट्र को लेकर के। एकनाथ शिंदे को चीफ मिनिस्टर बनाने का क्या मतलब है, क्या मंतव्य है, क्या मकसद है, इस पर मैंने रात एक वीडियो ऑलरेडी बनाया था, तो उसके विस्तार में मैं नहीं जाना चाहता हूं। सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि इनको मुख्यमंत्री बनाने के पीछे जो तीन चार बड़ी बातें हैं, रणनीति है, वो ये है कि एक तो मराठा मतदाताओं को साधा जाए, शिवसेना को और शरद पवार को नुकसान पहुंचाया जाए। अभी बीएमसी समेत तमाम महापालिकाओं के, नगर निगम और नगर परिषदों के चुनाव होने हैं और अब विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव भी कोई बहुत दूर रह नहीं गए हैं। 2024 कोई बहुत दूर नहीं रह गया है। अब से एक साल बाद तो चीजें शुरू हो जाएंगी। तो एक मराठा कार्ड खेला है। नंबर दो, जो शिवसेना है और जो उद्धव ठाकरे का एटीट्यूड रहा है, आचरण रहा है, जिस तरह की बदजुबानी हुई है शिवसेना के नेताओं की तरफ से, प्रधानमंत्री के लिए भी, गृह मंत्री के लिए भी, बीजेपी नेतृत्व के लिए, उसका जवाब यही है जो इस समय भारतीय जनता पार्टी दे रही है। अब भले ही ये कहें कि साहब <clears throat> ये सच्चे शिवसैनिक नहीं हैं जो हमें छोड़ करके गए हैं, हमारी पीठ में छुरा घोंप करके गए हैं, लेकिन जो बाला साहब ठाकरे के इतने नजदीक रहा हो, जिसको बाला साहब ठाकरे का आशीर्वाद मिलता रहा हो और जो बाला साहब के प्रति पूरा समर्पण का भाव दिखाता रहा हो, जो कल तक आपके साथ खड़ा रहा हो, आपकी सरकार में नंबर दो रहा हो, और जिस एकनाथ शिंदे की चर्चा 2019 में भी ये थी कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, वो एक झटके में अब शिवसैनिक नहीं रह गया। मतलब अगर एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में 55 में से उनतालीस एमएलए शिवसेना के आपसे नाराज होकर के, आपके आचरण, आपके व्यवहार से नाराज होकर के, आपके द्वारा अपमानित महसूस करके अलग जा रहे हैं, तो वो शिवसैनिक नहीं रह गए। अब तरह-तरह के कुतर्क दिए जा रहे हैं। संजय राउत का एक बयान देख रहा था कि साहब जिन्होंने बगावत की है, इनमें से कम से कम 16-17 तो 2019 से पहले तक या तो कांग्रेस में थे या एनसीपी में थे। क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं कि उनका शिवसेना की विचारधारा से कोई लेना देना नहीं है, या हिंदुत्व से उनका कोई लेना देना नहीं है, या ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ, जो आरोप वाकई लगाए जाते हैं कांग्रेस पर और एनसीपी पर कि ये हिंदू विरोधी एजेंडा चलाते हैं, मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति अपनाते हैं, उसी को अंडरलाइन कर रहे हैं संजय राउत। और चलिए 2019 से पहले ये होंगे कांग्रेस में या एनसीपी में, लेकिन 2019 में फिर शिवसेना ने इनको टिकट कैसे दे दिया? ये जीत करके कैसे आ गए उसी हिंदुत्व के एजेंडे पर? और कांग्रेस को और एनसीपी के कैंडिडेट को हरा करके ही लौटे थे ये। तो तरह-तरह के तर्क कुतर्क जो हैं वो इस समय ढूंढे जा रहे हैं। जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस इस पूरे घटना चक्र के बाद उद्धव ठाकरे ने की है, उसमें वो सुनिए क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि शिवसैनिकों में यह कंफ्यूजन है कि क्या ये शिवसेना का सीएम है। मैं बता देना चाहता हूँ कि ये शिवसेना का सीएम नहीं है। जो एक बार शिवसेना को पीछे छोड़कर सीएम बन गया है, वो शिवसेना का सीएम नहीं हो सकता। यानी ये कल तक भले ही हमारे साथ रहा हो, ये भले ही बाला साहब ठाकरे का परम भक्त रहा हो, शिष्य रहा हो, बाला साहब ठाकरे भले ही उसको तिलक लगा करके अपना आशीर्वाद देते रहे हों, ये भले ही बाला साहब ठाकरे के प्रति श्रद्धानत रहा हो, आस्थावान रहा हो, और ये भले ही कल तक आपके साथ आपके मंत्रिमंडल का सहयोगी रहा हो, पर आज अगर नाराज होकर के ये बाहर चला गया शिवसेना से, तो ये गद्दार हो गया, ये अब शिवसैनिक नहीं रहा। और अगर टू थर्ड एमएलए इनके साथ चले गए हैं शिवसेना के, तो वो सारे के सारे उनतालीस के उनतालीस भी गद्दार हो गए, वो अब शिवसैनिक नहीं रहे। ये क्या तर्क हुआ? और एक्चुअल में भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व का यही बड़ा दांव है। आज राहुल नार्वेकर ने विधानसभा के स्पीकर के लिए नामांकन भर दिया है। ये कुलाबा से ही आते हैं, मुंबई से ही आते हैं। इनके पिता भी काउंसलर रहे, कारपोरेटर कारपोरेटर रहे बीएमसी में। ये भी भारतीय जनता पार्टी के अच्छे कार्यकर्ताओं में माने जाते हैं, एमएलए हैं। इसके अलावा शिवसेना में भी रह चुके हैं, रीति नीतियां जानते हैं। स्पीकर बनेंगे, इन्हीं के सामने ये मैटर आने वाला है कि जो टू थर्ड लोग टूटे हैं शिवसेना के, वो असली शिवसेना है या नहीं है? और क्या लगता है आपको, या उद्धव ठाकरे को क्या लगता है? वो डरे हुए हैं कि अगर विधानसभा के भीतर इन टू थर्ड एमएलए को शिवसेना के तौर पर मान्यता मिलती है, तो जो अभी उनके साथ बचे हुए हैं उनको भी फिर इनके ही विहिप का, इनके ही आदेश का पालन करना पड़ेगा। अगर नहीं करेंगे तो उनकी सदस्यता चली जाएगी। और उसके बाद इसी बेस पर, यानी विधान विधानसभा में मान्यता होने के बेस पर ही ये लोग चुनाव आयोग जाएँगे और कोर्ट कचहरी में जो भी मुकदमेबाजी होगी उसमें यही आर्गुमेंट दिया जाएगा। और भारतीय जनता पार्टी ने अगर एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री बना दिया है तो अब उनके लिए ज़्यादा आसान होगा बची खुची शिवसेना को भी समेटने का, तोड़ने का और विधानसभा में भी प्रूव करने का कि हम ही असली शिवसेना है। असली खतरा ये है, असली पीड़ा और दर्द ये है उद्धव ठाकरे की। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर अमित शाह ने अपना वादा निभाया होता तो अब महाराष्ट्र में बीजेपी का मुख्यमंत्री होता। तो ये भी तो एक तरीके से बीजेपी का ही मुख्यमंत्री है। और खुद इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि देवेंद्र फडणवीस के पास 106 अपने, सात निर्दलीय, कुछ और छोटे दलों के, कुल मिलाकर के 120 एमएलए, और फिर भी उन्होंने बड़प्पन दिखाया, खुद मुख्यमंत्री ना बन करके मेरे सिर पर ताज रख दिया है। तो ऐसा कोई नहीं करता दुनिया में। एक मामूली सा अगर कोई ग्राम प्रधान होता है, ब्लॉक का होता है, जिला परिषद का चुनाव होता है, उसमें भी कोई चेयरमैनी का पद नहीं छोड़ता, सरपंच का पद नहीं छोड़ता, ये तो राज्य के मुख्यमंत्री का पद है। तो इन चीज़ों का एक्चुअल में जो ये दुष्प्रचार कर रहे थे, कुछ ने पिछले कुछ समय से भूमिका निभा रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी उद्धव ठाकरे की एमवीए सरकार को इसलिए गिरा रही है ताकि सत्ता पर काबिज हो सके, मुख्यमंत्री पद पर काबिज हो सके। तो वो जो इनका एक परसेप्शन क्रिएट करने का प्रयास था वो तो खत्म, धूल में मिल गया है। आज चंद्रकांत पाटिल की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उन्होंने ये कहा कि जो बचपन से शिवसैनिक है, यानी एकनाथ शिंदे और बहुत सारे दूसरे विधायक भी जो बचपन से शिवसेना में रहे हैं, शिवसेना के लिए काम करते रहे हैं, बोला उनके लिए कह रहे हैं उद्धव ठाकरे के वो शिवसैनिक नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि बाला साहब ठाकरे के ये परम शिष्य रहे हैं, सच्चे शिवसैनिक हैं एकनाथ शिंदे, ये इनका कहना था। दूसरे मैं आपको बताना चाह रहा था कि शरद पवार, उन्होंने कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक तो उनको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का एक नोटिस मिला है और इस नोटिस में उनसे कुछ जवाब मांगे गए हैं कि उन्होंने जो 2004 में, 2009 में, 2014 में और 2020 के चुनाव में हलफनामे दाखिल किए हैं, उन हलफनामों में प्रॉपर्टी को लेकर के और दूसरी जानकारियों को लेकर के तमाम तरह के अंतर्विरोध हैं, विसंगतियां हैं, तो आप जवाब दीजिए। अब इसको भी इस पूरे घटनाक्रम से ये लोग जोड़ करके प्रस्तुत कर रहे हैं और इनका कहना है कि साहब ये जो कुछ किया जा रहा है ये बदले की भावना से किया जा रहा है और इन्होंने क्या कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में? इन्होंने कहा कि साहब, मैं एकनाथ शिंदे को उनकी नई ज़िम्मेदारी के लिए बधाई देता हूँ। उन्होंने इतनी बड़ी संख्या में विधायकों को गुवाहाटी ले जाने की ताकत दिखाई है। उन्होंने लोगों को शिवसेना छोड़ने के लिए प्रेरित किया। मुझे नहीं पता ये पहले हुआ था या नहीं, लेकिन ये बिना तैयारी के नहीं हो सकता। यानी इतने बड़े पैमाने पर शिवसेना के विधायकों को ले जाना, पहले सूरत और फिर गुवाहाटी। और उन्होंने ये भी कहा <clears throat> कि मैंने मुख्यमंत्री से बात की है, एकनाथ शिंदे से बात की है, उनको बधाई दी है और ये उम्मीद जा, ज़ाहिर की है कि उनके नेतृत्व में राज्य जो है वो आगे बढ़ेगा और साथ में एक गुगली भी फेंकने की कोशिश की उन्होंने। उन्होंने कहा कि साहब देवेंद्र फडणवीस उप मुख्यमंत्री का पद स्वीकार करते हुए, शपथ लेते हुए खुश दिखाई नहीं दे रहे थे, परंतु उन्होंने आदेश का पालन किया। उन्होंने कहा कि वो नागपुर से आते हैं और नागपुर में चूँकि आरएसएस की जो परिपाटी है कि उनके आदेश का पालन होता है, तो एक अनुशासित सिपाही की तरह उन्होंने आदेश का पालन तो किया, लेकिन उनके चेहरे से लग रहा था कि वो खुश नहीं हैं। और इन्होंने ये भी कहा कि जो भारतीय जनता पार्टी सरकार है वो केंद्रीय एजेंसियों के का दुरुपयोग कर रही है और उनको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ़ से एक प्रेम पत्र आया है, लव लेटर आया है। तो आप ये समझ सकते हैं कि शरद पवार और उद्धव ठाकरे दोनों कितनी गहरी पीड़ा में हैं। एक स्टेटमेंट जयराम रमेश ने भी जारी किया है और मेरा मन है कि इस स्टेटमेंट पर एक अलग से प्रोग्राम देंगे, क्योंकि ऑलरेडी 20 मिनट से ज़्यादा ये प्रोग्राम हो चुका है। बहुत सारे दर्शकों का ये कहना होता है कि वीडियो छोटे रहें, लेकिन इनकी पीड़ा कुल मिलाकर के ये है, जिस्ट ये है इनके स्टेटमेंट का कि साहब महाराष्ट्र में भी जो कुछ किया गया है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, ये पहली घटना नहीं है। इनका पहला प्रयास होता है कि किसी भी तरीके से चुनाव जीता जाए, हर तौर तरीके अपना करके। अगर फिर सफल ना हो तो जो विरोधी दलों की सरकार होती हैं उनको कामकाज ना करने दिया जाए, उनके पीछे केंद्रीय एजेंसियों को लगा दिया जाए। और इन्होंने 2016 में उत्तराखंड से लेकर के पूर्वोत्तर के राज्यों तक, मणिपुर, गोवा, बहुत सारी जगहों का एक ब्यौरा दिया है कि इन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने अपने मुखालिफ सत्तारूढ़ दलों के विधायकों को उकसाया, सरकारें तोड़ी और फिर अपनी सरकार बनाई। इनमें कर्नाटक का और मध्य प्रदेश का भी उल्लेख है। इस पर एक अलग से बनाएंगे कि केवल भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है कांग्रेस के टूटने, बिखरने और लगातार लोगों के पार्टी छोड़ने को लेकर के, या कांग्रेस का अपना नेतृत्व भी इन हरकतों के लिए जिम्मेदार है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या ज्वाइन नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं निःशुल्क, मामूली शुल्क दे करके आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। साथ में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। और लाइक करना ना भूलें, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं लाइक ज़रूर करें। बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।